Welcome back students. आज हम पढ़ने वाले हैं इनफिक्स से पोस्टफिक्स कन्वर्जन करना किसी एक्सप्रेशन का यूजिंग Stack. तो देखिए, हमने एक इनफिक्स में एक्सप्रेशन ली है a minus b division bracket में सी इंटू डी। ये जो डॉलर सिंबल है ये पावर को डिनोट करता है, पावर ई, ये वाला ब्रैकेट क्लोज हुआ। तो हमें क्या करना है, फर्स्ट स्टेप ये जो पूरी एक्सप्रेशन थी इसको एक ब्रैकेट में लेना है, तो हमने ये ब्रैकेट लगा लिया, ठीक है। उसके बाद अब हम यहाँ पर इनफिक्स से पोस्टफिक्स कन्वर्जन कर रहे हैं। तो हमने ये जो अपनी एक्सप्रेशन थी इसको लिख लिया है यहाँ पर। फर्स्ट स्टेप में उस पर ब्रैकेटिंग कर ली। यहाँ हमने जितने सिंबल्स हैं वो सीरियल नंबर डाल लिए और हर सिंबल को, जैसे ये था पहले ब्रैकेट आया, फिर ए आया, देन माइनस, देन बी, तो ये सब सिंबल एक के बाद एक लिख लिए हैं। तो जैसे स्कैन हो रहे हैं सिंबल वो ऑर्डर हमने लिख लिया है, ठीक। तो अब एक चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है वो ये है कि जब भी कोई operator आएगा तो operator पहले जाएगा Stack के अंदर, ठीक है, Stack में जाएगा, उसके बाद वो प्रेसिडेंस चेक करेंगे हम, उसके बाद निकल के वो पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन में आएगा कोई भी operator. तो देखिए आपको इस यहाँ अभी हम ऊपर ऊपर से देख रहे हैं, इसको करते हैं फिर। तो अगर हम इसको देखें तो देखो यहाँ सारे सिर्फ operators दिखेंगे आपको, ऑपरेंट्स यहाँ पर दिख रहे हैं। A B C D E जो हैं ये यहाँ एक बार भी अपीयर नहीं हुआ है। तो हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि Stack का यूज़ सिर्फ operators के लिए करेंगे हम, ठीक है। और जितने भी हमारे ऑपरेंट्स हैं वो डायरेक्टली कहाँ जाएंगे, पी में। और पी क्या है, postfix expression. P is our postfix expression. So अब डिस्कस करते हैं हम इसको। देखिए सबसे पहले ब्रैकेट आया, ब्रैकेट को हमने Stack में पुश कर दिया। फिर जब ऑपरेंड आया तो ये Stack में एज इट इज़ रहा अपना ब्रैकेट, और ये जो ऑपरेंड था ये कहाँ चला गया, पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन में। फिर आया माइनस, माइनस भी क्योंकि एक operator था तो ये गया Stack में, और यहाँ पर हमारा ए एज इट इज़ रहा। फिर क्या आया, बी, बी कहाँ जाएगा, बी एक ऑपरेंड है तो ये डायरेक्टली पी के अंदर जाएगा, ठीक है। अब क्या आया, डिवीजन। तो डिवीजन गया Stack में और इसने देखा कि क्या इसका प्रेसिडेंस जो पहले एलिमेंट रखा हुआ है उसका प्रेसिडेंस डिवीजन से ज़्यादा है, नहीं है, है ना। माइनस का प्रेसिडेंस कम रहता है डिवीजन से, तो इसलिए क्या हुआ, ये यहीं पर रहेगा। अगर यहाँ पर डॉलर लिखा हुआ होता, मतलब डिवीजन से ज़्यादा प्रेसिडेंस वाला operator अगर पहले से होता तो वो Stack से पॉप होकर के यहाँ आ जाता, ठीक है? लेकिन क्योंकि माइनस का प्रेसिडेंस क्या था, डिवीज़न से कम था, तो ये यहीं पर रहेगा और डिवीज़न भी Stack में आ गया। ठीक, फिर क्या हुआ, एक क्लोजिंग ब्रैकेट फिर से आया, ये भी यहीं पर चला गया। और क्योंकि अभी तक कोई ऑपरेंड नहीं आया है बी के बाद, तो ये P expression as it is A और बी ही है अभी तक इसमें। अब देखें सी आया, ठीक है, तो सी जब आया तो ये भी क्या है, हमारा एक ऑपरेंड है। ऑपरेंड डायरेक्ट कहाँ जाएगा, पी के अंदर, तो सी आ गया सीधा इसमें और ये एज इट इज। अब आया मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के बाद मल्टीप्लाई आया तो उसको हमने Stack में पुश कर दिया। ठीक, A B C as it is. Then आया डी, डी कहाँ जाएगा बेटा, डायरेक्टली पी वाली पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन में। ठीक है, तो डी आ गया यहाँ पर। देन आया डॉलर, डॉलर में क्या हुआ, डॉलर जो था वो जब यहाँ पर आया Stack में हमने उसको पुश किया, तो अब देखें तो डॉलर का जो प्रेसिडेंस है वो ज़्यादा है, तो इससे कम प्रेसिडेंस वाली वैल्यू निकल नहीं सकती थी, पॉप आउट नहीं हो सकती थी, तो दोनों यहीं पर रहे। ठीक है, फिर क्या आया, ई आया, तो ई डायरेक्टली गया हमारा पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन में। जो हमने एल्गोरिदम देखी थी लास्ट class में, तो एल्गोरिदम में हम ये स्टेप पढ़ सकते हैं कि जब हायर प्रेसिडेंस अगर आता है तो Stack एज इट इज़ रहेगा, ठीक है, और अगर लोअर प्रेसिडेंस वाली वैल्यू आती है तो ये वाली वैल्यू निकल के, मतलब ये operator निकल के पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन में आ जाएगा। ठीक है, तो अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ है तो ये एज इट इज़ ही चल रहा है। अब क्या हुआ, एक क्लोजिंग ब्रैकेट आया। देखिए जैसे ही ब्रैकेट क्लोज हुआ तो ये वाला जो था पूरा ब्रैकेट कंप्लीट हो गया। तो जब ये कंप्लीट हो गया तो इसको पॉप कर लेंगे हम। ठीक है, अब क्योंकि ये क्या है, Stack में रखा हुआ है, तो इसमें पॉप कैसे होगा, जो लास्ट में आया था वो पहले निकलेगा। तो ये जो डॉलर था वो देखो पहले बाहर आया और उसके बाद में स्टार बाहर आ गया है। ये जो ब्रैकेट्स हैं इनको डिस्कार्ड कर देते हैं हम, ब्रैकेट्स नहीं लिखना है यहाँ पर। ठीक है, तो ब्रैकेट्स डिस्कार्ड हो गए और ये जो operators थे ये रिवर्स ऑर्डर में हमारी स्ट्रिंग में अपेंड हो गए, मतलब स्ट्रिंग में लास्ट में ऐड हो गए। ठीक है, देन एक और क्लोजिंग ब्रैकेट आया, तो देखो जब ये पूरा निकल गया था तो क्या बचा था, ये सिर्फ तीन सिंबल्स बचे थे। इस क्लोजिंग ब्रैकेट ने इसको भी कंप्लीट कर दिया। तो अगेन क्या होगा, माइनस और डिवीजन रिवर्स ऑर्डर में यहाँ पर आएँगे। रिवर्स में क्यों, क्योंकि ये Stack पे रखे हुए थे और Stack में पहले माइनस गया था और बाद में डिवीजन, तो जब पॉप करेंगे तो पहले डिवीजन बाहर आएगा और फिर माइनस का सिंबल। ठीक है, और यहाँ पर भी ये जो दो ब्रैकेट्स थे उसको हमने हटा दिया, यानी डिस्कार्ड कर दिया। तो अब जो हमारी फाइनल एक्सप्रेशन बनी, इसका जो पोस्टफिक्स कन्वर्जन बना वो क्या बना, A B C D E Dollar, multiply, divide and minus. So ये थी हमारी इनफिक्स इनफिक्स एक्सप्रेशन और ये है हमारी पोस्ट फिक्स एक्सप्रेशन। ठीक है, तो आपको जो चीज़ ध्यान रखनी है वो ये कि यहाँ पर से कौन सी चीज़ पहले निकलेगी, ये प्रेसिडेंस पर डिपेंड करता है। ठीक है, और दूसरी चीज़, जब ब्रैकेट कंप्लीट होगा तो ब्रैकेट्स को डिस्कार्ड करना है और अंदर के operators को रिवर्स ऑर्डर में इस साइड लेना है। ठीक है, तो आई थिंक आपको इस क्लियर हुआ होगा। यदि कोई डाउट्स हैं तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.